नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने सुबह सुबह बिहार वासियों को बड़ा संदेश देते हुए शुभकामनाएं दी हैं, जिससे बिहार वासियों में खुशी की लहर है। आज मकर संक्रांति का दिन है, जिसे पूरे देश भर में मनाया जा रहा है और खासकर bihar में चूड़ा दही का बेहद खास और अहम महत्व है, जहां इसको लेकर तमाम तैयारियां पूरे bihar में पूरी की जा रही है। दुकानों में साज सजावट हो गई है, तो वहीं मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने आज मकर संक्रांति के अवसर पर सुबह-सुबह बिहारवासियों को संदेश दिया है। इस संदेश में उन्होंने क्या कुछ लिखा है, आपको वो दिखवाते हैं। cm nitish kumar ने अपने ऑफिशियल Twitter हैंडल से ट्वीट कर लिखा है, मकर संक्रांति के अवसर पर समस्त प्रदेशवासियों एवं देशवासियों को बधाई एवं शुभकामनाएं। मेरी कामना है कि ये पर्व सभी के लिए सुख, शांति और समृद्धि लाए। आप सभी इसे हर्षोल्लास, पारस्परिक स्नेह और सौहार्द के साथ मनाएं। मकर संक्रांति के साथ खरमास की समाप्ति होती है और ये 14 जनवरी को मनाया जाता है। हालांकि कई बार संयोग से 14 जनवरी और 15 जनवरी दोनों दिन मकर संक्रांति मनाई जाती है। आज पूरे bihar में मकर संक्रांति के शुभ अवसर पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार सभी को शुभकामनाएं दे रहे हैं और इस संदेश के माध्यम से उन्होंने प्रदेशवासियों से इस बात की अपील की है कि वो प्रेम के साथ, सौहार्द के साथ और अपनेपन के साथ रहकर, अ, इस पर्व को मनाएं। यहाँ तक कि bihar में चूड़ा दही को लेकर खास तैयारी की जाती है। दुकानों में साज सजावट के साथ, अ, जो है विभिन्न तरह, अ, की तैयारियां देखी जाती है। दही चूड़ा का महाआयोजन भी किया जाता है राजनीतिक पार्टियों की तरफ से, जहां विभिन्न दलों की तरफ से, विभिन्न नेताओं की तरफ से दही चूड़ा महाभोज का आयोजन कर, अ, सभी को आमंत्रित किया जाता है ताकि वो एक साथ मिलकर इस मकर संक्रांति के पावन पर्व को मना सकें। हालांकि इस बार जदयू और आरजेडी ने bihar में हो रहे दही चूड़ा महाभोज के आयोजन को कैंसिल कर दिया और वो पूर्व केंद्रीय मंत्री शरद यादव के निधन को लेकर किया गया, जहां आरजेडी की तरफ से 3 सालों के बाद दही चूड़ा महाभोज के आयोजन से राबड़ी आवास गुलजार होने वाला था, तो वहीं अब सारी की सारी तैयारियां धरी रह गई। इसी को देखते हुए जदयू ने भी, अ, बड़ा फैसला लेते हुए चूड़ा दही के इस महाआयोजन को रद्द कर दिया। हालांकि बीजेपी की तरफ से इसका आयोजन किया गया है और, अ, जो कि बीते कल हुआ, चिराग पासवान की तरफ से भी इसका आयोजन है जो कि 15 जनवरी को किया जाएगा। और अब मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बिहारवासियों को ये संदेश देकर सभी को शुभकामनाएं दी हैं ताकि सभी, अ, लोग इस पर्व को सुख और शांति से मना सकें। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। नमस्कार।